हेलो फ्रेंड्स कुसुम्की रसोई में आपका स्वागत है आज मैं हरे लस्टन का अचार बनाऊंगी और सर्दियों के मौसम में बहुत जाज़ा ही बिखता है वो बजार से आप ले सकते हैं नहीं तो आप अपने गंबले में उगा सकते हैं और इसको बहुत टेस्टी लगत है और बहुत असाने बनाना तो चली के स्कार्ट करते हैं बनाना हो सब्सक्रा cast करके और कर वाथ क्यों साइब करूटे और मेंने हरी मिर्च को वी डूट तोड़के अच्छे से साप यां और अच्छार का मसाला एंस्जाद अर चिल कर रख लिया है और इसको अब शोगर कर बड़े पर चुटे चुटे पीसे में से कट लेंगे और इसको फिर हम मिक्सीम के जार में थोड़ा ग्राइड करेंगे ताकि दरदरा रहेंगे बढ़ और मुह में से चुटे-चुटे आएंगे बहुत अच्छा लगेगा अधे फिर इतने बड़े-बड़े पीस कट करके औ अइसी अमधरी मिर्च को भी मिलिखे दाल बै winner बड़े पीसे मेर गया गे और रमें मिलिखे-टानों कत्सुटे में सब्कुट में बड़ा पीसे टीचम में और तो बहुत अच्छा लगेगा वो देख्या मेंने था कुट कुटा आदे उसको चोड़ा बड़े पीसे में म और शुका लेगी और इसको पानी इसको करेंगे और इसको मैं हम मिक्स करेंगे देखे, मैंने इसको कर दोप में अच्छे सीव बन गया है, इसमें अब हम मसाला एक करेंगे, में इसमें मसाला एट करेंगे नमक आप अपनी टेस्ट के अटो थोड़ा जादा रखेंगे तोचार खराब भी नहीं होता है लॉंग टाइम रुकता भी है और इसमें अमचुर पाउडर है तो थोड़ा जादा ही डाल देना और फ्रेंड्स इसको ध्यान रखना आप इसको काच के जार में रखेंगे होत अच्छा है और इसको सफर में डाल चावल किसी के भी साथ कहा सकते हैं प्लीज रेडिये वीडियो अच्छी लगए लाइक सबस्क्राइब सेर करना मत भूलना थैंक यू अ